राजय वली ने गुरु सुक्राचारजी सीताना गुर्देपुई ब्रामन बालक आया है थोड़ा मान सम्मान स्वागत कर दें दें जाओ राजय वली आया अबामना भगवान की चर्णद होई सारे भवन में सिंचन कराया और कहता है अध्याना पितरस्त्रता अध्याना पावितम कुलं माराज आपके आने से मेरा घर मेरा यक मेरे पितरस्त्रत हो गए हमें ऐसा लगता है राजय वरी बोला कि आप हमसे प्रसंद हो के यक भगवान ही तो नहीं प्रगट हो गए भगवान बोले नहीं नहीं हम एक ब्राह्मन वालक रहे हमने तेरे यग का नाम सुना स्वहमतों दर्सन करने चले आए राजय बली हाँ जोड़के बड़ी प्रपाती इस समय हम यग के अजिमान है संत ब्राह्मन भक्त जो भी आता है दान देते हैं और इतना दान दे रहे हैं महाराज के वो याचक बने के आता है लेकिन हमारे यहां से आयाचक बने के जाता है कभी उसे मांगना नहीं परता है तो बामन वग्वान ने बड़ी तारी आरे ऐसे तुम क्यों नहीं होगे जी के हमारे बहुत अच्छे संबन्द थे उनके पीछे स्वें भगवान पर मात्मा खम से प्रगड़ हो गए राजय वली बुला छोटा सा वालक हज्जार वर्स पहले की बातें बतावा इसके जजन का प्रभाव हो फिर कहा तुमारे पिता जो विरोचन थे ना वो तो दर्मक धरमातमा जैसे माता पिता को कांधान वेसी तो संतान होएगी राजय वख्ली बड़ा प्रसं लोगा है अरे मारा जी आप तो बहुत दिंसे हमारे घर परिमारे से सप्रच्छत भगवान भोले है हम बैसे जाती आते कहीं नहीं है वगवान बामन बोले हमने सोचा चलो यह वगवान की दर्शन करें है सोन चल दिये और यहां तक चले आए राजय बली भूला मराज अब तो पुछ दक्षना मांग ले हो जिस्चे हमारा मांग रह जाए आपका समान हो जाए तो बामन बगवान बोले हमें जाना मांगने की यालियत नहीं है तम तो वैशन दर्शन करने चले आए लेकिन राजय तुम बड़ा प्रारत और भाग साली है हमारा तो यही काम है संसार में ब्रह्मन करते हैं यक मट मंदिर तीर ती यात्र यही हमारा काम है लेकिन जहां भी हम गए वहां तुमारा नाम सुना है बड़ी तारीफ पर तारीफ की और संसार में बहुत बड़ी तारीफ हो वे आदमी को अभी मान ना है सम्मान को जो जिल जाए वही मानब है तारीप की सु राजा वली बुला हाँ हाँ मराज आपने जो तारीप सुनी वो गलत नहीं है आप तो मेरे धर्म और दान के वल पर लोग मुझे त्रलोकी नाथ भी कहने लगे भगवान बुले त्रलोकी नाथ तो हमें तुम कब से बने गए बस यहीं थोड़ा चलने का मौका मिला भगवान बुले देखो राजा वली हमारी पूर्ण किरपा तुमारी उपर है लेकिन हलका साजी अभीमान जब तक तुमारे हिर्दय में रहेगा तब तक शंपूर्ण किरपा हम कैसे करेंगे इसे भगवान हमने बताया अपने भगतों के हिर्दय में अभीमान नहीं रहने देना चाहिए उर अंकुरेव गरब तरुभारी उस अविवाने के अंकुर को भगवान मेटा देना चाहिए तो जब राजा वली ने जाना कहा तो भगवान बामन बोले अच्छा तुमारी इक्षा है तो थोड़ी सी दक्षना माग रहे हैं क्या पदानी त्रीन देतें रो सम्यतानी पदाममा तीन पैर करती है राजा वली हाँ जुड़के बुला बामारा अभी भजन किया है तब जब माला जपी ये पता नहीं है बड़े आदमी से क्या मांगना चाहिए एसी लगविया चिना से माने क्यों घटाते बदनामी होगी संसारे के लोग कहरा रहा वली बड़ा लोगी है एक प्राममा को तीन प्यर दरती दस पाच पचास की गाज़े देते है सोना चांदी खजाना में से कुछ दे देता तो राजय बली से बामन भगवान मुले दे को देना हो तो दे हो और नहीं देना हो तो नहीं दे हो राजय बली ने आइडिया लगाया थोड़ा जिर्टी भी है बच्चे ही तो है चलो अमाराज जी के तुमारी ख्षा है दांत जी धरती अपनी पड़ी जहांसे मांगना हो वहांसे ना पलो बामन भगवान बुले ऐसे नहीं तुमने दिया तुमारी पत्णी ने मना किया पंडे जी को बुलवाओ गाठ जडवाओ संकल होगा तब लेंगे अब जे सब बातने सुक्रा चाहर जी सुन रहे थे गुरू जी राजा बली के बेठे यग साला में अविद्वान थे तरकाल दर्शी मात्मा उनने ध्यान लगाया सूचने लगी बालक है कोई बवाल तो नहीं आगिया सुच समझ गए क्या समझ गए ये बेकुंट में रहने वाला साक्षाथ भगवान है साक्षाथ बेकुंट में रहने वाला परमात्मा है और राजा बली से बोले बेटा राजा बली जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी इस बालक को यहां से अटा दे तो राजया बली बुला गुर्देव जो भी संथ ब्रामन आता आप कहते सम्मान करो दान दक्षना वो जन इस बालक से कोई आपका बिरोध है बोले बिरोध नहीं है तुम नहीं समझ पाए वेकुंट में रहने वाला नारण है बरमात्मा देवताओं का काम बनाने के लिए ब्रामन वने के आगया इस बैरोध चिने साचछा भगवान विश्नुरब्याया कस्पादे दितिर जातो देवा नामका रिसावधका देपताओं का काम बनाने के लिए आया राजवली खुश हो गया गुरू जी आप नाराज हो जाओगे हम आपको तो मना लेंगे भगवान पहली वाराया और नाराज हो के चला गया तो आने वाला ने मेरा भाग देखो सारा संसार सुवै से साम तक जिन से मांगता है वो परमात्मा मेरे दरवाज का विकारी बना एक बहुत पराना बजन है आपने सुना होगा गाते हैं भक्त लोग दाता एक राम विकारी सारी दुनियां दाता एक राम विकारी सारी दुनियां वले हारी सारी दुनियां दाता एक राम वे भेखारी दारी दुनियां दाता एक राम क्षब होका असे बना निर्धन तो मांगे ही मांगे मांगे सब संसा हाथ जोड कर दे हूँ मांगे जिनके रजदनिया हाथ जोड कर दे ही मांगे जिनके रजदनिया ताता एक राम वेकारी सारी दुनिया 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 ताता एक राम वेकारी दुनिया देने वाला है भगवानों लेने वाला साथ साथ अब तुमने का सो हमने तीन पक धरती मांग लिए तो राजय वली बुला वो गुरू जी हम उने मना लेंगे हम छत्री हैं जो आप से कह दिया वो करते हैं इतनी धरती अपनी जहां से ना पना है वहां से ना भुलो संकल भुआ तो बामन भगवान बड़े ओ कितने बड़े वुले तद बामनम रूप मवर्द ताद भुतम हरी रनंतस गुण त्रयादम कम इतने बड़े भगवान का बिरार सरूप हो गया पगपाताल सी से अजधामा भगवान ने जब बिरार सरूप बनाया तो सबसे ज़्यादा लाव जामन्थी मराज ने लिया उस समय जामन्थी मराज जवान थे तो इस स्वरूप की साथ पर्प्रमादी जामन्थी ने दो गड़ी में एक गंटे से डाई गड़ी का एक गंटा हो था शमुद्र कनारे जामन्थी यही कह रहे जब कोई समुद्र उस पार लंका में जाने के लिए तैयार ने हो पा रहा है क्या करें हम गुद्धे हो गए बंद्रोंने का बाबा कभी कुछ किया है तो के रहे थे हां बली बांदत प्रभु बाड़े सोतन बरणी न जाए ओभए घरी में दीन्यो साथ प्रदक्षिन धाए ओबामन भरवान जो विरार सुरूप में आए दो पैर में सब कुछ ना पनी आप लिया एक में नापी प्रिथवी दूजे में आकास तल वितल तल जो सुतल नीचे लोग है न भूबो अस्वाजना जो साथ लोग उपर है तीसरा पैर खाली रह गया कहां रखे है राजय वली से बोले जो ब्रामन को दान दे के पूरा नहीं करता नर्गामी होता है तीसरा पैर खाली है तो राजय वली ने का मरा जबीतो जमीन संपती दंदोलत ना पाए राजय बड़ा होता है या राज बामन भगवान बुले राज नहीं राजा बड़ा होता है चुकि राजा के अधिकार में राज है तो राजा बली बुलावी तो धन संपती जमीन जाजात नापी है राजी का मालक इस सामने खड़ा है हम लेटे जाते हैं तीस्ता पे रमकर रख लो ऐसा करना नहीं था भगवान बराठ शुरूप में बोले धन्यहो राजन जैसा नाम सुना वैसा काम देखा आज सत्ता की गली में परीक्षा में तुम सफल हो गए हम इतने प्रसंद हैं वमसी मांग लो राजा बली बुला किया मांगे आप यहां तक पदारे राजा बली की पत्नी राणी बिंध्या बली बगलबे खड़ी हैं बिंध्या बली से भगवान बोले देवी तुमारा पती कुछ नहीं मांग रा तो तुम आंग ले चत्रानी है नारा जो करके वो लिवाँ दो मिनट पहले हमारे पती के दरवाजे वेकारी वने खड़े थे अब इतने दान वीर हो गए वो तर दिया कि भगवान कुछ उत्तर नहीं देगी बिंद्या वली केती लोटे के गंग पच्छों ही बहे परमंगन ते हम मांगत नहीं मांगे बालों से हम क्या मांगे तब तब प्रेला जाया प्रेला जी बुले बेटा इंसे संसार मांगता है तुम भी कुछ मांग लो अब बबा की शिपारिश तो राजया वली बुला माराज एक वरदान देऊगे के दो चार बामन भगवान बुले हमने तेरी कठिन परीचा लई जितने वरदान तुम मांगेगा उत्रे देंगे तो राजया वली बुला माराज जी धरती तो राजया ने आपको दान कर दी आप यहां हम नहीं रहेंगे फिर कहा सुतल लोक में बढ़िया सुंदर महल बनवाओ वहां रहेंगे भगवान बुले बढ़िया चौकूर चार दरवाजे बढ़िया सुंदर महल बनवादे राजया वली बुला महल अपने नक्सा से बनवाओ और दर्वाजे हमारे इसाफ से बनवाओ कितने दर्वाजे उले तेदा दर्वाजे पूरुब में तेरा पस्चिब में तेरा उत्तर में और तेरा दक्षन अब तेरा का चार वार पहड़ा पढ़ो तेरा चोको बामन राजा वली उला तुम्भी बामन अंगुल के बन की आए सुख एक एक दरवाजे को बद्रोई के कंगुल से लेगे राध्रे में देवताओं के कारी गर विश्व कर्मा को आग्या दी बढ़िया संदर सुतलोग में मेहल बन गया राजय वली सी बुले अब चली जाओ मेहल तैयार है राजय वली आज जोड़के बुलो यह कई बरदान देंके चले है अरे मारा यहां तो सर्विवस्था जान पेंचान अब नया राजय है राजया राजय करे और रच्षत द्वारपाल अच्छा हो तो राजय करने में मन लगता कोई वह नहीं रहता तो दूसरा वरदान यह देऊ हम तो करें राजय डणडा लेकर द्वारपाल बनके राजय की रक्षा करोओ आज बहगवान वले इतना कठेन वरदान है चल भईया आमने तेरी कठेन परीक्षा ली सुतन लोग का राजा बन गया वली और भगवान डंडा लेके द्वारपाल बन गया देखो इसका प्रारब्द भाग अब ऐसी गटना गट है तो नारज जी को बड़ा बन दाता है नारज जी पहुंचे और भगवान से बोले भक्तों को बहुत परिसान करते थे अब लगई पकी डूटी अब लगएगी अकल ठेकान है तो भगवान बोले देखो देखो नारजी भक्तों के पीछे सब करना पड़ताब जो हुआ सो हुआ किसी से कहना नारजी बोले नहीं नहीं हम किसी से नहीं कहेंगे और नारजी के पेट में बात पच जाए दीना उठा भगवान की घर में भगवान का वजन करते लक्षमी जी के पास में चले पत्री नारायन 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 स्रीमन नारायन नारायन सब जगे सम्मान सब जगे तैत्यान में देबतन में इस्त्रियान में पुरुसन में कहीं पहुंचे इस सब सम्मान करते हैं सम्मान नहीं करेंगे तो ना जाने काँ की काम के दायदे में हमें भोग न पड़ेगे लक्ष्मी जी के यहां पहुँचे लक्ष्मी जी उदास बैठी है छे महिने से जिसका पती घर में नहीं वो देवी जी उदास नहीं होगे नारेजी जाके हम बोले देवी जी वो चिंता में ओ का बात है देखो सब पतो है तो ठेकर से पूछ रहे हैं तो लक्षमी जी बोली मरा जब आप से क्या चुपाना हमारे पती भगवान तो आपको बहुत मानते बहुत सम्मान करते गर के सदस होआ अरे हमारे पती हमसे कहके गए हैं देवी जी एक भक्त की हम परीख्षाल जाने हैं और दो-चार दिन में लोटाएंगे दो-चार दिन की कौन का है तस-पाँच दिन की कौन का है इच्छे महीना होगे न चिठी न पत्त न संदेश न कोई पता सून्नारच जी हसके लोए देवी जी चिन्ता मत करो हम मिलके आया हैं उनकी तो नौकरी लग गई लक्षमी जी बोली बाबा फालतूं की बात करता है सारा संसार हमारे पती का नौकर है वह किसकी नौकरी करेगा लक्षमी जी से नाराजी वली भासन नहीं दे, और करेगा नहीं कर रहे है और विश्वासना हो तो चल के देखो लक्षमी जी वली हम तो आखन से देख लेंगे, तब मानेंगे नाराजी ने लिया लक्षमी जी को साथ में और एक कोने में आका समार्ग में धड़े हो गए है देखो अब राजा वली का रोज का नियम है सुवेरे चार-पाच बजे गोड़ा पे बैठता है पूरे नगर का ब्रमन करता है सादू, संत, ब्रामन, इस्त्री, परुष, प्रजा कोई दुखी तो नहीं है यही तो राजा वली के महले में बामन दरवाजी हैं कभों जब महल से निकल जाए कभों जब महल से निकल जाए कभी सामने से अम्में दरवाजे से आज तक नहीं निकला राजा वली आज मूरी की बात राजा वली गोड़ा पे बैठो और सोचने लगा उसी दरवाजे से निकले जिस पे प संमान तो कर नो ही पड़ेगो. सो जैसे ही राज्याबली निकलो, और भगवान ने सलूट मारी हुआ है। पुलिस वाले बानी देखते हो, इसलोट क्लेक्टे रेस किया है, चल्ता के सविए है। जैसे ही सलूट मारी, तरवास लेकर लक्षिमी जी को चुटिया तक आख लगई कहीं फसका सेगे लक्षिमी जी बोली द्वारपाल कब से रिचे महीना होगा लोग कब तक रहेंगे सुना रजी बोले और नौकरियन में तो साथ 65 के बाद रिटार्डमेंट फंडमेल का दस वीश लाग सो घर का करचा चलता जी तो परमानेंट नौकरी है जब तक राजाना ने जिंदा रहेंगे तब तक तुम्हाँ पती को यसी दूटी देना पड़ा कोई उपाए नारज जी बोले कोई उपाए लक्षमी जब जाना के गियानी तो नारज जी बोले हम चाहें तो इस चुटी मिल जाएगी ये कई मिनट में लक्षमी जी बाबा बार बार तुम्हाँ पहुंच ये जीवन भरे असान नहीं भूलेंगे आज तो हम जानते के स्वें परमात्मा चौकीदार बना है राजा वली का द्वारपा साथ में लेके चलो एसोफाय बताओ नारज जी बोले बिलकुल नहीं एक महीना थोड़ा तुम्हें तहरे रखना पड़ेगा और एक महीने के बाद लक्षमी जी नारज हो के नारज जी से बोले जी तुम्ह समय ने कमी है जब आधको तुम्हें कल बताने बाद को आज ही बता दो जब पूरी बदनामी ऊजाएगी तब बताओ तब लुए देवी तुम्हें नहीं हो समय की बाद समय पर बताए जाए एक महीना निकल गया स्रावन का पूरा और पूरिमां का दिनाया प्रत्थे ने अपने भाई के हाथ में राकी बानना चाहेती हैं आज नारत जी पहुचे गए लक्षमी जी से का देवी आज तुमारे पती को छुट्टी मिलेगी क्या करना है मिठाई का डबा मंगाओ नारियल मंगाओ और बढ़िया तैयार होकर के लक्षमी जी नारत जी के साथ में चाहेती है नारत जी समझाते जा रहा है देखो देवी याद रखना में दर्वाजे पर रोज राजय वली निकलता है प्रजागा सुपदक पूछने के लिए सुम्हें दर्वाजे के सामने है चबूत्रा तो वही बैठेंगे और जैसे ही राजय वली निकले तो भूंगट के अंदर से तुम नकली रोणा और जैसे ही तुम नकली रोणी राजय वली देखेगा कोई देवी शिकार करने आई है और जैसे ही राजय वली तुम्हारे पास आए तो राजय वली प्लूशे कैक देवी जी कायब को रो रही हो सो कहना एक पंडी जी कह रहे थे के वो बहन बड़ी भाकिसालनी है जो आज अपने पती के हाथ में राखी बांदेगी हम किसके हाथ में राखी बांदेगा हमारे कोई भाई नहीं है जब तुम ऐसा सहोंगी तो राजय वली के उधर कोई बहन नहीं है सुबुत में धर्म की पेहन बनागा अपने हाथ में राखी बंदबावेगा और कहया पेहन जी राखी बदाई की दक्षना मांग लो सो अपने पती को मांग लेगे लक्ष्मी जी बोली ये बातें बता रहा है और जूगी तो नहीं पढ़ेगी नारच जी बोले हमारा नाम है नारच जिनकी बताई भाई बात आज तक रद न भाई हो नारम ज्यानम ददादी दिनारच जो सबको ज्यान देगे तो लक्ष्मी जी बोली ठीक है और नारच जी हो गई एक जगे आखास मारग में खड़े ओ लक्ष्मी जी राजावली के मेंदर बाजे पर जो सामने चबूत्रा वहां बैठ गई सुबह बर्म भुर्थ का समय है ध्यान से सुनना राजावली गोड़ा पर जैसे ही निकलो ओ लक्ष्मी जी रोने लगी गुवट के अंदर से राजावली गोड़ा भुले घर की देवी है किसी ने कोई कश्ट सताया सु शिकाज करने लिए शिकाज करने लिए राजावली गोड़ा से नीचे उतर के बोला देवी ए राजावली का दरवार है यहाँ न्याई बिलता है जिसने अब्दसब्द बोले उसकी जीवा कटवा देवी जिसने हाथ उठाया हो उसका हाथ कटवा देवी और जिसने एक मुद्रिष्टी से देखा हो उसकी आँख निकलवा दें तो लक्षमी जी बोली नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है यहां के लड़का बहुत अच्छी है हम रास्ता भूल रहे सुबह यहां तक भेज गए तो राजय बली लक्षमी जी से बोला क्यों फिर बताओ कव भले आदमी के दरवाजे बर्स बर्स के दिन आसु बगरावो असुवन रोवो अच्छी बात है आज कितना अच्छा तिवहर है प्रतेक बेने अपने भीयन के हाथ में राखी बांदेंगे